देश की नई संसद में जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया गया है उसको सिर्फ अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज नहीं कहेंगे, बल्कि वो हमारे देश को शर्मसार करने वाली भाषा है। रमेश बिधूड़ी, दिल्ली के बीजेपी के एमपी, ये बोलते हुए सुनाई। जी हां,
ओए उग्रवादी,
इतनी अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल रमेश बिधूड़ी ने किया
मैं नहीं दूंगा कभी खड़ा होगा तो, ये बता रहा हूं।
एमपी दानिश अली के लिए, उनके धर्म को इस्तेमाल करते हुए कभी मुल्ला, कभी कटुआ,
ये मुल्ला कटवे,
आतंकवादी, उग्रवादी,
ये आतंकवादी है, उग्रवादी है, ये मुल्ला आतंकवादी है,
इन सब शब्दों का इस्तेमाल देश की उस संसद में किया जा रहा है जिसके लिए अभी बस कुछ दिन पहले ही देश के प्रधानमंत्री ने पहला स्पेशल सेशन करते दौरान ये कहा था कि अपनी पुरानी कड़वाहट अब छोड़ दिया जाए, अपने आचरण से अब इस संसद को आगे चलाना है। सुनिए जरा Narendra Modi ने क्या कहा था और उसके बाद पूरा सुनाती हूं आपको कि उनके सिपहसालार किस तरह का आचरण संसद में करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मोदी की बात सुनिए पहले।
हमारे आचरण से, हमारी वाणी से, हमारे संकल्पों से जो भी करेंगे देश के लिए, राष्ट्र के एक एक नागरिक के लिए वो प्रेरणा का कारण बनना चाहिए और हम सबको इस दायित्व को निभाने के लिए भरसक प्रयास भी करना चाहिए।
और वहीं सबसे पहले मोदी के इन शब्दों का तिरस्कार करते हुए, उन्हें क्षति पहुंचाते हुए, उनका मजाक उड़ाते हुए इनके ही अपने एमपी रमेश बिधूड़ी संसद में दिखाई दिए।
ये आतंकवादी है, उग्रवादी है, ये मुल्ला आतंकवादी है।
Please sit down. Please take your seat. Eh, Bidhuri, if anything wrong, if anything wrong,
इसकी बात नोट करते रहना जी, बाहर देखो इस मुल्ले को।
chair पर उस वक्त कोडिकुन्नील सुरेश थे। वो पहले एमपी दानिश अली को बोलते रहे बैठने के लिए, बैठने के लिए।
सर, इसरो ने वर्ष दो हजार उन्नीस सौ पिछहत्तर से।
please you take your seat. You take your seat.
रमेश बिधूड़ी को इन सब शब्दों के लिए उन्होंने बोला ही नहीं, टोका ही नहीं कि आप क्या शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हो। वो पहले एक ऐसा नहीं था कि धारा प्रवाह में एक साथ उन्होंने शब्द बोल दिए, पहले एक एक करके बोलना शुरू किया। उनको लगा जैसे कोई बहुत मस्त जोक मारा है उन्होंने। कटुआ बोलना शुरू किया, उग्रवादी बोलना शुरू किया। जब देखा कि कोई किसी तरह का कोई इंटरजेक्शन, किसी तरह की कोई आपत्ति चेयर की तरफ से नहीं आ रही है, तो उसके बाद और आगे शब्द बोलना शुरू कर दिए। और इस पूरे फ्रेम में पीछे एमपी डॉक्टर हर्षवर्धन भी दिखाई दे रहे हैं और उनके ऊपर इस बात को लेकर आपत्ति सब लोग जता रहे हैं। उनका नाम ट्रेंड भी कर रहा था ट्विटर पर क्योंकि वो लगातार इस दौरान मुस्कुरा रहे हैं। तो ट्विटर के हवाले से ही डॉक्टर हर्षवर्धन ने एक बहुत लंबा चौड़ा ट्वीट किया है और कहा है कि ये मेरे बारे में बहुत गलत बात फैलाई जा रही है।
लंबा एक्सप्लेनेशन है, आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर इस वक्त, मोबाइल की स्क्रीन पर, जहां पर भी आप इस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं उस पर आप देख लीजिए। पर लबुलुआब ये है कि वो कहना ये चाह रहे हैं कि मैंने ऐसा कभी अपनी पूरी लाइफ में कभी किया नहीं, मैं चांदनी चौक से इलेक्टेड हूँ, इलेक्टेड रहा हूँ और ये कभी भी किसी एक कम्युनिटी की वजह से नहीं हो सकता था। मुसलमानों ने भी मुझे वोट किया है और मैं जितने भी मुसलमान भाई हैं जो कि जानते हैं मेरा काम, वो हमेशा से जानते हैं कि मेरा आचरण कभी भी इस तरह का नहीं रहा है। हालांकि इस पूरे शोर में, क्योंकि वहां पर शोर हो रहा था, ये सारी बातें हमको माइक के थ्रू हमको सुनाई देती हैं, पर ये पूरा शोर हो रहा था, उस शोर के दौरान उनको नहीं सुनाई दिया कि आखिर रमेश बिधूड़ी क्या बोल रहे थे और वहां से भी किस तरह की बातें आ रही थी। बस हो हल्ला सुनाई दे रहा था, जिसको लेकर वो मुस्कुराए उस पूरी गहमा गहमी को देखते हुए। ये उनका एक्सप्लेनेशन है। और वहीं उस एक्सप्लेनेशन के दौरान उन्होंने ये भी बात कही कि इस तरह की भाषा और ये जितनी अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है रमेश बिधूड़ी द्वारा, वो जिस तरह से राजनाथ सिंह ने कहा है कि वो निंदनीय है, वही मेरा भी टेक है इस पर। राजनाथ सिंह ने क्या कहा वो देखिए। लेकिन मैं सिर्फ इतना सवाल करना चाहती हूं, इतनी हिम्मत कहां से आती है, इतनी हिम्मत कैसे आती है? आप अपने ही कॉलीग को, पक्ष विपक्ष दूर की बात है, संसद में बैठे हो भाई, संसद में बैठे हो, कोई अखाड़ा नहीं है, गुंडे नहीं है आप, या है तो फिर अलग बात है, बता दीजिए कि गुंडे हैं आप। सड़क छाप गुंडा भी ऐसी भाषा का इस्तेमाल नहीं करता होगा शायद। एक सड़क छाप गुंडा भी ऐसे शब्द और ऐसा आचरण नहीं दिखाता होगा जैसा रमेश बिधूड़ी ने दिखा। और ये कोई पहली बार नहीं है, रमेश बिधूड़ी का आचरण आप पहले भी बहुत सारे इनकी खबरें सामने आ चुकी हैं।
या तो कांग्रेस से तेरे रिलेशन मामा फूफी के हैं और या तेरी औलाद जिसकी तू कसम खा रहा था वो तेरी, वो तूने देखना होगा, तेरी बीवी ने देखना होगा। तू उनकी झूठी कसम क्यों खा रहा है? कहीं पड़ोसियों की तो गलती नहीं है वो, ये तूने देखना होगा।
क्या मजबूरी है Bharatiya janata party की ऐसे लोगों को सिर पर चढ़ाकर बैठते हैं, और वही वही जो सिर पर चढ़ाना है ना, सिर पे बैठ के मूत रहे हैं। एक तरफ देश के प्रधानमंत्री जो हम मानते हैं कि इतने इतने ताकतवर हैं, इतने हिम्मत वाले हैं, छप्पन इंची सीना लेकर चल रहे हैं कि इनकी पार्टी में भी शायद किसी की हिम्मत नहीं होती होगी इनके सामने खड़े होकर कोई आवाज ऊंची करके बात कर लेंगे। और वहीं Narendra Modi जिस तरह की बात कर रहे हैं, थोड़े दिन पहले गोदी मीडिया के एंकर्स को सऊदी क्राउन प्रिंस से मिलाते हुए नजर आ रहे थे, और वहीं उसी धर्म के लोगों को भारत में चुने हुए प्रतिनिधियों को इनका एक प्रतिनिधि कटुआ, मुल्ला, आतंकवादी, उग्रवादी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करता है। इसलिए लगातार मैं ऐसे शब्द जब या ऐसी कोई भी खबर सामने आती है तो Narendra Modi जी का ही ये वक्तव्य इस्तेमाल करती हूं।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
जी हां, हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। कितने हिपोक्रेट बनेंगे?
कथनी करनी में अंतर 19-20 का हो तो पता नहीं चलता, कथनी करनी में आपका इतना फर्क होगा जहां से फर्क पड़ता है कि जी मुसलमान का साथ चाहिए, वहां पर तो हर तरह की चीज कर लेंगे आप मुसलमानों को लुभाने की। अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में रमेश बिधूड़ी को लग रहा है कि वो इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करेगा तो रमेश बिधूड़ी को फायदा हो सकता है। जैसे लोग वोट करते हैं, इनका आचरण वही है, बिल्कुल वैसा ही है जैसे लोग इनको वोट करना चाहते हैं। और अगर ऐसे आचरण को देखकर, ऐसे शब्द देखकर लोग वोट करते हैं तो थू है ऐसे लोगों पर। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और इस पूरे पार्लियामेंट जिसको हम लोकतंत्र का मंदिर बोलते हैं, उसकी धज्जियां उड़ा रखी है आप सब लोगों ने मिलकर। छे, is this the way you behave in your own parliament?
ए उग्रवादी, बोलने नहीं दूंगा कभी खड़ा होगा तो, ये बता रहा हूं।
Danish ji, please.
ए उग्रवादी कटवे सर, ये जो श्रेय अगर जाता है तो देश के प्रधानमंत्री को जाता है।
Danish Ali ji, Danish Ali ji, please sit down.
ये आतंकवादी है, उग्रवादी है।
Please take your
कल मैं सुबह से इंतजार कर रहा था आदरणीय लोकसभा स्पीकर साहब से मिलने के लिए। अनफॉर्चुनेटली वो उपलब्ध नहीं हुए हाउस में। मैं पार्लियामेंट से अभी उनके ऑफिस में अपना खत रिसीव करा करके आ रहा हूं और मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा यकीन है कि आदरणीय लोकसभा स्पीकर कल की घटना का संज्ञान लेते हुए जो उचित कार्रवाई है वो करेंगे। मैंने नोटिस दिया है क्योंकि सब चीज रिकॉर्ड पे है और ये पहली बार हुआ है कि एक चुने हुए सांसद के खिलाफ इतनी अमर्यादित भाषा, इस तरीके की धमकी। मैं पूछना चाहता हूं, क्या आरएसएस की शाखाओं में, क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नए भारत की प्रयोगशाला में कैडर को यही पढ़ाया जाता है? जिस तरीके का कल दुनिया की लोकतंत्र की, we are mother of democracy according to honourable prime minister and we are proud of it, उस मदर ऑफ डेमोक्रेसी के टेंपल में एक चुने हुए सांसद के खिलाफ जिस तरीके के अल्फाज, मुल्ला, कटवा, आतंकवादी, उपद्रवी। ये क्या है इस देश में, हो क्या रहा है? ये हो क्या रहा है? रूह भी कांप जाती है वो अल्फाज सुन के। मैं रात भर सो नहीं पाया, दिमाग की नस फटने को तैयार थी है मेरी।
आप उनको, उनकी किसी बात को बोलना चाहते हैं, उनको बैठने के लिए बोलना चाहते हैं, there are many other ways of saying it. हम रोज यहां पे अपनी बात रखते हैं, लाखों लोग हमको देखते हैं, एक अपशब्द का इस्तेमाल करते हैं हम अपनी बातों में? नहीं, बिना अपशब्द का इस्तेमाल किए भी हर बात में वजन कैसे ले आते हैं। जो बहुत ज्यादा कायर ही होते हैं ना, उन्हें ऐसे शब्दों का इस्तेमाल दूसरे लोगों के लिए करना जरूरी पड़ जाता है लगता है, क्योंकि शब्दों की कमी है, आचरण की तो कमी वैसे ही है और संस्कार का पता नहीं। तो ऐसा जबरदस्त डेडली कॉम्बिनेशन हो चुका है कि मुंह से फिर यही सब निकलेगा। तो देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी, आपसे हाथ जोड़कर विनती है, अपनी कथनी और करनी में फर्क मत रखिए। और अगर फर्क नहीं है, अगर ये जो आचरण है, जैसा कि राजनाथ सिंह बोल रहे हैं, डॉक्टर हर्षवर्धन भी इस बात को मान रहे हैं अपनी सफाई में कि ये गलत है, तो बुलवाइए और बोलिए, माफी मंगवाइए या फिर एक्शन लीजिए इनके ऊपर, तब समझ में आएगा। सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास और न जाने कौन कौन से आस आपके जो हैं वो सब शामिल हैं आपकी करनी में भी। सत्यमेव जयते।